हलो फ्रेंट्स आईए देखें धनों राशी के लिए ये वीग क्या कह रहा है 29 एप्रिल से 4 में ये वीग उनकी लिए क्या कह रहा है लगता पिछले दिनों आपने कुछ उधार ले रखा होगा लोगों से कुछ करजा ले रखा होगा इस वीग में वो करजा आप चुकता करनेंगे है आपके पास कहीं से ऐसी धनराशी आने वाली है कि आप इस वीग में उस करजे को चुकता कर देंगे और कहीं कोर्ट में या कहीं और किसी बात पर यदि विवाद चल रहा है कि तो उस विवाद मामले में आपको success मिलने वाली है Controversial If there is any controversial thing going on, talk going on You will be successful into that आपसे एक बात कही जारी कोई भी ऐसा काम मत कीजे जिसमें risk हो चाहे वो money related हो चाहे आपके शरीर से related हो आपकी family से related हो तो ऐसा काम बिल्कुल भी मत कीजेगा आपको अकेले रात के समय खास कर शाम के बाद खास कर अकेले नहीं जाना है यदि जाना ही पड़ता है तो किसी को साथ में लेकर चाहे गा किसी भी सुनसान मार्ग पर आपको अकेले नहीं जाना है ये बहुत ध्यान रखना है कोई भी रिस्क की काम नहीं करना है ऐसा रिस्क मत लीजे कि आपकी फैमिली आपका मनी प्रॉब्लम में आ जाए और आपको किसी भी सुंसान मार्क पर शाम होने के बाद खास कर या दिन में भी आपको अकेले बिल्कुल नहीं जाना है प्रफेशन में जो हैं चाहे क्यारियर ह तो उसमें चेंजेस दिखाई पड़ रहे हैं क्यारियर में चेंजेस नजर आ रहे हैं और बिजनेस में अचानक से आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट मिलने वाला है अपने फ्रेंज के साथ में स्टूडेंस का टाइम अच्छा गुजरने वाला है पर ऐसा नहों आप अपने फ्रेंज के साथ इतना टाइम स्ट कर दें गार की बढ्राई कि लिए टाइम न मले और चसे आपको पढ़ाई का रिवर्ट देने का टाइम आए तो आपको टेंशन शुरू हो जाए इसलिए फ्रेंट्स के साथ उतना ही टाइम स्पेंड कीजिए कि आपकी पढ़ाई डिस्टर्ब ना हो आपके health point of view से पेट में प्रोब्लम हो सकती है और या पैड में प्रोब्लम हो सकती है पेट की प्रोब्लम से वशने का सबसे बढ़ी तरीका है खान पाल पर कंट्रोल रखी और जितना हो सके उतना पानी पीजे गर्मी आ चुकी है आपके प्रेमी के आपको पूर्ने सहयोग म कर दा है